तो गाइस Gopal Negi vlogs में आपका स्वागत है। और पहाड़ों में लग चुका है असोज का महीना। असोज के महीने में पहाड़ों में बस दो काम किए जाते हैं। पहला काम कि गाय भैंसों के लिए पहाड़ों में ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में इस महीने घास काटी जाती है। और दूसरा काम, जो दालें बो रखी थी खेतों में, अब वो धीरे धीरे पकने लगी है खेतों में। जो पके हुए दाल हैं उनको अब खेतों से घरों में लाया जाएगा और हमने भी इतनी दालें लाकर इकट्ठा कर दी है, आपको दिखाते हैं।
तो ये है रैस की दाल और एक कट्ठे हमने पैक करके अंदर रख दिए हैं और ये आधे सुखाए हैं और आधे कुछ खेतों में अभी पके नहीं हैं और अभी और निकालने हैं। इतने सारे हो के हमारी ये रैस की दाल, जो पहाड़ों में इसकी दाल इतनी अच्छी होती है, ये आप देख सकते हो। यह रैस की दाल, ये इसकी सब्ज़ी इतनी अच्छी होती है और इसकी दाल भी आप बना सकते हो।
तो गाइस पहाड़ों में इस बार मांस की दाल भी बहुत हो चुकी है और यह
मांस की दाल और आधी हमने अंदर पैक कर दी है और ये दो थालियों में, बड़े थालियों में हमने सुखाने के लिए रखी है। और ये बार ये इस बार अभी कम हो रखी है। ये इसकी भी दाल होती है, देखो काले रंग की दाल होती है। और ये तो गाइस ये है तिल, जी इसे पहाड़ों में इस तिल से इसे वैसे भी खाया जाता है और इससे पहाड़ों में मिठाई बनाई जाती है। इसकी मिठाई काली रंग की होती है और इसके तेल निकलता है जो बहुत महंगा मिलता है और ये पहाड़ों में ज़्यादा हो रखा है इस बार। और हमने इसको अभी आधा इस इसी में है बर्तन में और आधा सुखाने, ये है गाइस जो हमने आधा सुखाने के लिए रखा है। इससे भी तिल है इसमें, ये आवाज़ें आ रही है इसमें, इसके अंदर भी तिल है। सुखाने के बाद इसमें से भी निकालेंगे हम।
ये है राजमा की दाल जो ये सूख चुके हैं, ये बीज हैं राजमा की जो मार्केट में मिलते हैं और आधे इसी में है, ये अभी पके नहीं है। और आपको दिखाते हैं राजमा पेड़ों पर कैसे होते हैं राजमा के पेड़।
गाइस अब हम जा रहे हैं राजमा के पेड़ पर, आपको राजमा दिखाते हैं पेड़ों पर कैसे होते हैं राजमा। तो गाइस ये है राजमा के पेड़ जो इस पे भी राजमा हो रखे हैं, अभी छोटे हो रखे हैं, ये पके नहीं, ये देख सकते हो। ये एक आपको दिखाते हैं तोड़ के, ये अभी ये पके नहीं, इसमें आधे पकी भी हैं अभी, उनको तोड़ेंगे हम। ये, ये पका है, ये यह है गाइस एक पका राजमा, इसको तोड़ के इसको हम सुखाते हैं, फिर इनमें से बीज निकालते हैं, फिर इसकी दाल बनाई जाती है। ये वही राजमा है जो मार्केट में मिलते हैं, हम यहाँ पहाड़ों में बोते हैं ये।
तो गाइस पहाड़ों में हरी सब्ज़ी इतनी बड़ी हो चुकी है, आप देख सकते। तो गाइस यह है राई और हरी सब्ज़ी जो पहाड़ों में इतनी बड़ी हो चुकी है, खाने के लिए हो चुकी है तैयार। अभी अभी वैसे छोटी हैं और अभी से इनकी सब्ज़ी खा लेते हैं। ये यह है राई, अभी इतनी छोटे हो के हैं, बाद में हम जब ये बड़े हो जाएंगे इसकी सब्ज़ी खाएंगे। ये अब आपको दिखाते हैं पहाड़ी तोरई जो इतनी बड़ी हो चुकी है पहाड़ों में। ये है गाइस बड़ी तोरई, ये इसकी अब सब्जी बनाएंगे। और अभी छोटी हो रखी है कि ये इतनी छोटी छोटी तोरई ये और लगे हुए हैं। तो गाइस पहाड़ों में दीपावली के लिए फूलें भी खिल चुके हैं। ये हाजरी के फूल हैं, इतने अच्छे दिख रहे हैं, खिल चुके हैं आधे से ज़्यादा ये। तो गाइस ये और क्या है पहाड़ी लौकी इतनी छोटी अभी और आधे तो बड़े हैं इसमें, देख सकते हो। ये पेड़ भी सूखने लग गया अब, क्योंकि लौकी की सीज़न अब चले गया है। ये छोटे छोटे लगे हैं इसमें। तो गाइस यहाँ पे लगी है इतनी बड़ी बड़ी लौकी, और ये लौकी अब खाने के काम नहीं आती और इनसे आप पहाड़ों में बढ़िया बनाई जाएंगी। जब असोज का महीना ख़त्म हो जाता है और ये लौकियाँ थोड़ा बड़ा और होंगी, फिर इनसे बढ़िया बनाई जाएगी पहाड़ों में। और ये कद्दू ये सूख चुका है, ये देख सकते हो। और ये अब जो ये पक चुका है, ये लाल हो चुका है क्योंकि ये पक चुका है। कद्दू जो खाने के लायक होता है वैसे वो छोटा हरा होता है और अभी पक चुका है। इसको सुखाकर आप एक साल में, दो साल में कभी भी इसे खा सकते हो और इसे धूप में ही रहना चाहिए। ये पहाड़ी गेठी और दिखने में पत्थर जैसा होता है और इसकी सब्जी कड़वी होती है, जैसे करेले की सब्जी होती है वैसे होती है ये। ये इसके पत्ते हैं, ये ऐसे दिखते हैं। ये बहुत सारे हो रखे हैं गेठी। ये पहाड़ी मक्के और इन्हें पहाड़ों में पहाड़ी नाम से घोग के नाम से इसे पहाड़ों में कहते हैं, इसे पहाड़ों में इसे घोग कहते हैं ये, और इसे वैसे मक्का कहते हैं, पहाड़ी नाम इसका है घोग। और गाइस यह है भुज का पेड़ जिससे पहाड़ों में बढ़िया बनाई जाती है खाने के लिए। ये ये है गाइस भुज ये, और इस पर छोटे छोटे कांटे होते हैं जो हाथों में चुभ जाती है। और और के इसके अंदर ये, ये उस वहाँ भी हो के बहुत सारे लगे हैं पहाड़ों में ये।
गाइस, पहाड़ों में बारिश का मौसम बन चुका है और सुबह धूप आई थी और अब दिन में बारिश का मौसम बन चुका है। ये देखिए ये देखिए गाइस, पहाड़ों में ये मौसम हो चुका है बारिश आने का और कहीं तो धूप भी आ रही है। तो गाइस, ये कहीं धूप आ रही है और हमारे वहाँ बारिश का मौसम बन चुका है। ये दूसरे पहाड़ जो हैं बड़े बड़े उनमें अभी धूप आ रही है ये। और इसका मौसम अभी भी बना है ये, आप देख सकते हो ये। और हम आए हैं जंगल घास के लूठा लगाने, जो बारिश से सड़ सकता है, इसलिए हम आए हैं जंगल। आपको दिखाते हैं अपने वहाँ के जंगल और किस प्रकार यहाँ पहाड़ों में लूठा लगाया जाता है। और ये गैस घास काट कर सुखा रखी है, अभी सूख चुकी है, पता नहीं किसी और का है गांव में। ये इसको बाद के पेड़ों में लूठा लगाया जाएगा ये। और किसी ने अभी काटी भी नहीं है, आधी काट ली है और आधी ऐसी है अभी ये। अब चलते हैं अपने खेत पर। और हम बारिश की वजह से आगे ये कहीं धूप तो कहीं छाव है। और मम्मी पहले चले गए हैं घास के पुआ बांधने और हम अब जा रहे हैं क्योंकि हमने लूठा लगाना है और घास के पुए सारने हैं। आपको दिखाएंगे पहाड़ों का कष्ट भरी ये ज़िंदगी। अब चलते हैं। और गाइस, हम जहाँ पे आए हैं ये गांव का सबसे टॉप पर्वत है। यहाँ से पचास गांव तो आराम से दिख जाते हैं। और ये हम आ चुके हैं जंगल के ऊपर टॉप है ये। ये है गाइस गांव का सबसे बड़ा पर्वत। यहाँ से पचास साठ गांव आराम से दिख जाते हैं। इससे भी बड़े हैं ऊपर को ये। अभी हम खेतों में आ रखे हैं। ये आधे ने तो काट दिया ये घास ये। और गाइस, ये आधे लोगों ने अपने घास के लूठे लगा दिए हैं ये, इसे कहते हैं असोज। अभी मैंने भी ऐसे लगाना है, इससे लेके आ रखे हैं, इसीलिए आ रखे हैं। खाना खाने के बाद सीधे आगे हम ये खेतों में। बारिश का मौसम भी पहाड़ों में चैन से नहीं रहने देता है ये। ये मौसम अभी भी बना है। तो गाइस, हम आ चुके हैं अपने खेतों पर और ये आधे मम्मी ने घास के पुए बांध दिए हैं। अब इसको एक जगह पे इकट्ठा करेंगे और इनसे लूठा लगाएंगे। और अभी ये नीचे खेत भी हमारा है, इसमें भी अभी घास ऐसे ही पड़ी है और इसके भी लूठा लगाया जाएगा। और किसी का वो लूठा फरक चुका है हवा की वजह से, ये देखो उन्होंने पेड़ पे नहीं लगाया है तब फरक चुका है वो। और ये ऊंचे ऊंचे पहाड़ ये।
और मैंने पूरे खेत के घास के पूरे इकट्ठा कर दिए हैं ये लूठा लगाने के लिए, ये पूरा खेत के उठा लिए हैं ये। अब दूसरे खेत में चलेंगे, पहले इनका लूठा लगाते हैं। तो गाइस फाइनली मैंने लगा दिया है लूठा, ये एक लूठा लगा दिया है और धूप भी आ रही है और बारिश भी हो रही है और ये एक लूठा और लगाना है। ये इसे कहते हैं पहाड़ों में लूठा। तो गाइस ये है पहाड़ी फल म्योहो का पेड़ और इस पे इतने सारे म्योहो लगे हैं, ये देख सकते हो ये। अभी ये पके नहीं, वरना हम इनको खाते ही है। पकने के बाद ये काले हो जाते हैं और अभी ये पके नहीं, इतने सारे और के हैं, जंगलों में बहुत और के हैं ये। और अब धूप आ चुकी है, बारिश भी लगी है और थोड़ा थोड़ा धूप भी आ चुकी है अब। तो गाइस हमने फाइनली दो लूठे लगा लिए हैं, एक ये है और एक ऊपर है और अब चलते हैं गाइस घर को। तो गाइस आ चुके हैं जंगल से घास के लूटे लगाकर और गाइस अब चलते हैं घर को। इस ब्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड, फिर मिलेंगे अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।